हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक कॉमन प्रॉब्लम जो कि बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं उसके मेरे पास कि बाजू में जो है खिंचाव क्यों आ जाता है, या फिर आप आर्म होल भी बोल लीजिए या फिर मुड्ढा भी बोल लीजिए, तीनों एक ही चीज़ है। तो फ्रेंड्स, इसी टॉपिक पे आज मैं आपको बताऊंगी कि किस कारण से ये होता है, और वीडियो लास्ट तक देखना, मैं इसके उपाय भी आपको बताऊंगी कि आप कैसे इसको ठीक भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, एक बात और बोलनी है कि मेरी बेटी का भी एक व्लॉगिंग चैनल है जिसको वो शौकिया तौर पर करती है, और उसके चैनल का नाम है सिंपली सिफ्ती। आप उसमें मुझे देख सकते हैं, मेरी पूरी फैमिली को भी देख सकते हैं। तो उसके चैनल के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप एक बार चेकआउट कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो गोलाई होती है ये हमारा आर्म होल होता है, मुड्ढा भी बोलते हैं, और ये हमारा Sleeve होते हैं। आप इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि आर्म होल में खिंचाव क्यों आता है, या जो मैंने टाइटल में दिया है कि BajuMekhinchaw क्यों आता है। बाजू का आदमी लोग जो है ज़्यादा समझते हैं, आर्म होल को ज़्यादा नहीं समझ पाते। तो जब इस तरीके से आप सूट पहनते हो तो इस तरीके से खिंचाव आने लगता है और काफ़ी अनकंफर्टेबल हो जाता है, वो पहनना भी मुश्किल हो जाता है। तो ये क्यों होता है और आपसे ये गलती ना हो तो इसका मैं बताऊंगी अच्छे से, और अगर आपके सूट में ऑलरेडी ये हो चुका है तो उसके भी उपाय मैं आपको बताऊंगी। वीडियो को लास्ट तक देखना। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, मैं आपको समझा भी देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं पहले बॉडी पार्ट ऊपर का ड्रॉ कर लेती हूँ आपको समझाने के लिए। तो यहाँ से जैसे हमारी कुर्ती फोल्ड होती है, फिर हम शोल्डर लेते हैं, हम डबल से शोल्डर साढ़े सात हमारा जैसे नॉर्मल है। यहाँ पे आर्म होल की लंबाई का नाप भी हम साढ़े छः इंच रख लेते हैं या फिर सात इंच, जो भी आप रखना चाहें। फिर चेस्ट लाइन होती है हमारी यहाँ पर इस तरीके से, और फिर यहाँ पर हमारी जो कमर लाइन होती है। तो फ्रेंड्स, अब कटिंग के दौरान आपसे क्या गलती हो जाती है कि जो बाजू में है वो खिंचाव आने लगता है। तो सबसे पहली बात फ्रेंड्स जो आपकी होती है, आप क्या करते हैं, जैसे कि ये मैंने लाइन खींची और मैंने यहाँ से जो है इसको गोलाई दे दी, ठीक है। कई लोग क्या करते हैं, ये लाइन नहीं देते हैं और उनकी जो गोलाई आप देखेंगे वो यहीं से चलती है, यहाँ से चलती है उनकी गोलाई। ये मैंने नेक ड्रॉ कर लिया है एग्जाम्पल के तौर पे दिखाने के लिए। तो ये वाली जो आप चीज़ देख रहे होंगे हमारी कम हो जाती है और उसी वजह से जो है हमारा जो है खिंचाव आ जाता है जब हम Sleeve जॉइंट करते हैं। तो एक कारण तो ये है फ्रेंड्स, ठीक है। अब दूसरा कारण क्या होता है कि आप क्या करते होंगे, यहाँ पे भी चलो ठीक आपने लिया, पर ये जो गोलाई जो मैंने दी है यहाँ पर, इसको आप बहुत ही ज़्यादा अंदर डीप में कर देते हो, इस तरीके से बहुत ज़्यादा डीपली कर देते हो। यहाँ पर कम से कम आपको यहाँ से एक डेढ़ इंच का शेप देना होता है, यहाँ से एक डेढ़ इंच का इस तरीके से भले दे दे अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता। और फिर यहाँ से जैसे गोलाई देते हैं तो ये यहाँ पे गोलाई आनी चाहिए आपकी। तो इस तरीके से करें। और एक तीसरा कारण क्या होता है कि फ्रेंड्स, जैसे हमने शोल्डर कम करते हैं हम नेक के हिसाब से, जैसे नेक हमारा डीप होता है तो शोल्डर गिरे ना, तो इसलिए हमें जो शोल्डर है वो कम करना पड़ता है। ठीक है, जैसे मैंने ये शोल्डर अपना कम कर लिया, जैसे डेढ़ इंच जो है मैंने कम कर लिया। अब अब आप क्या करते हो कि आपने ये शोल्डर कम किया और आपने ये वाला चीज़ भी कम कर दी, बिल्कुल सीधा ले लिया इसको, तो आपने इसको बिल्कुल सीधा ले लिया। बल्कि कई बार मैं अपने सूटों में जब कटिंग करती हूँ तो बता भी चुकी हूँ कि आपका शोल्डर अगर कम होता है तो होए नेक के हिसाब से, पर आपको ये पूरा ही रखना है जो हमारा आर्म होल में नीचे आता है अपर चेस्ट का, ये आपको पूरा ही रखना है। तो आप इस तरीके से जब ले लेते हो तो भी खिंचाव बनता है, तो आप इस तरीके से ना लें, ये आपका भले कम हुआ है, यहाँ पे आप बिल्कुल साढ़े सात पर ही इस तरीके से इस तरीके से लाइन लगाएं और फिर ये शेप दें। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी। इन तीनों में से अगर एक भी चीज़ आपके साथ इस तरीके से हो जाती है तो आपका जो है बाजू खिंचता है। तो आप किस तरीके से करें, आप मेरी कोई भी कुर्ती की कटिंग की वीडियो देख लें, मैं हमेशा जो है इसी तरीके से बताती हूँ और उसमें आपको जो है मार्जिन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है आर्म होल में। तो फ्रेंड्स एक बार और बता देती हूँ कि आपको किस तरीके से लेना है। ये साढ़े सात हमारा शोल्डर, यहाँ पर भी हमने साढ़े सात ही लेना है हमारी चेस्ट पे और इसको बिल्कुल सीधा मिलाना है। और यहाँ से एक इंच या सवा इंच पर इस तरीके से गोलाई दे दें, तो ये बिल्कुल सही तरीका होता है। ऊपर शोल्डर भले कम हो जाए, ये वाली जो लाइन है इधर ही टिकेगी। तो फ्रेंड्स इतना सा समझना है। और इसके उपाय क्या है मैं कुछ आपको आइडिया दे देती हूँ तीन चार। जैसे कि सबसे पहले तो आप क्या करें, अगर आपके साथ ये गलती हो गई है तो बिल्कुल मैचिंग का कपड़ा आपको लेना है। बिल्कुल मैचिंग का कपड़ा लेके और आपको यहाँ पर आर्म होल ड्रॉ करना है इस तरीके से। ये वाली शेप हमारी बन गई और इतना जैसे ये वाला इस तरीके से कपड़ा ले लेना है आपको। भले आपका जो सूट का आर्म होल हो उसको रख के ही आप ये शेप लगा सकती हैं। इतना कपड़ा, ये इतना कपड़ा आप कट करें और साथ में जो जॉइंट होगा उसका मार्जिन का भी आप कट करें कपड़े पे और उसको जॉइंट कर लें, ठीक है। तो ये तो फ्रेंड्स इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि हमारा जो सूट है पड़ा ना रह जाए, हम उसका यूज़ कर लें, तो ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, कि आप स्लीवलेस बना लें, उसको Sleeve हटा लें, क्योंकि Sleeve से ही तो खिंचता है ना, बाजू से ही खिंचता है वो। स्लीवलेस बना के उस पर उसके ऊपर आप सॉफ्ट सी लेस लगा लें, उसका थोड़ा सा बढ़ाने के लिए आर्म होल को, तो कोई सॉफ्ट सी लेस लगा सकते हैं आप। एक तरीका ये हो गया। तीसरा तरीका क्या हो सक तीसरा तरीका क्या है कि आप जो अम्ब्रेला Sleeve होती है, फुल जो अम्ब्रेला ऊपर से ही जो अम्ब्रेला शुरू होती है Sleeve, जो ऊपर से ही अम्ब्रेला Sleeve शुरू होती है ना, वो लगा सकते हो। उसमें ये खिंचाव नहीं आएगा, क्योंकि वो ऊपर से ही ढीला Sleeve होता है तो उसमें खिंचाव नहीं आता। तो एक तो ये तरीका हो गया कि आप कुर्ती में फिर अम्ब्रेला Sleeve भी लगा सकते हैं। चौथा जो आइडिया है आपका ये हो सकता है कि आपकी जो कुर्ती है, जैसे कि हमारी ये कुर्ती है, जैसे कि हमारी कुर्ती है और ये हमारा आर्म होल है, तो हमें जो टाइट हुआ है वो यहीं से हुआ है, आर्म होल से ही खिंच रहा है। तो आप जो कुर्ती का कॉम्बिनेशन का ही पूरा ही ये जो योक पैटर्न है बदल दे कुर्ती का कॉम्बिनेशन में लेना, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही कुर्ती का अपोजिट ही ले लें, बिल्कुल ही उससे मैच ही ना करें, मतलब डिज़ाइनर भी ले सकते हैं, तो आपकी डिज़ाइनर कुर्ती बन जाएगी। तो फ्रेंड्स यही उपाय यही कर सकते हैं फिर उस कुर्ती के साथ। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको मेरी वीडियो ये पसंद आई हो और जितना मैंने आपको समझाया बस वही समझने वाली चीज़ है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको समझ में आया। फिर भी कोई चीज़ अगर रह गई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछना। और मैं 12 बजे जो है अपनी वीडियो अपलोड करती हूँ, मतलब मंडे और फ्राइडे को, तो आप 12 बजे ही जैसे कमेंट करते हो तो मैं उस टाइम एक्टिव रहती हूँ और उस टाइम आपके जो कमेंट है वो जल्दी से देख के रिप्लाई भी कर देती हूँ। तो हो सके तो जिस टाइम अपलोड होती है मेरी वीडियो उसी टाइम आप कमेंट करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन का बटन रहता है उसे भी आप ज़रूर दबाएं। Thank you for watching.